Hey guys, welcome back to another video. और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं Realme की तरफ से लॉन्च होने वाले न्यू अपकमिंग फ़ोन जो कि है realme X9 Pro। और ये फ़ोन realme X7 Pro का ही सक्सेसर फ़ोन होने वाला है, लेकिन इस बार आपको इस फ़ोन में realme X7 Pro से काफ़ी डिफरेंट और अमेजिंग फीचर देखने को मिलने वाले हैं। जैसे कि आपको इस फ़ोन में एक्सपेक्टेड किया जा रहा है कि लेटेस्ट प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा स्नैपड्रैगन का, साथ में ही आपको इस फ़ोन में डिस्प्ले और कैमरा भी काफ़ी अपग्रेडेड देखने को मिलने वाला है। तो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं इस फ़ोन के एक्सपेक्टेड फ्यूचर को और इस फ़ोन के एक्सपेक्टेड प्राइस को। साथ में हम ये भी देखेंगे कि इस फ़ोन के एक्सपेक्टेड इंडिया लॉन्चिंग कब तक हो सकती है, मतलब ये फ़ोन आपको इंडिया में कब तक देखने को मिल जाएगा। तो आप इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा मेरे दोस्त। और एक रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा विद बेल आइकन, जिससे हम आपको टेक न्यूज़ देते रहें। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम बात करें इस फ़ोन के प्रोसेसर की, तो इस बार एक्सपेक्टेड किया जा रहा है कि realme X9 Pro में आपको स्नैपड्रैगन का एक लेटेस्ट प्रोसेसर देखने को मिलेगा। Snapdragon 870G seven N M octa core C P U के साथ आपको ये प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। साथ में आपको इस प्रोसेसर में डुअल 5G connectivity भी देखने को मिल जाएगी। रैम आपको L P D D R four X RAM देखने को मिल जाती है और स्टोरेज टाइप UFS 3.1 देखने को मिल सकता है। साथ में यहाँ पर आपको इस प्रोसेसर में क्लॉक स्पीड 2.6 गीगाहर्ट्ज़ तक देखने को मिल जाएगी। अगर रैम और रोम की बात की जाए तो यहाँ पर आपको six G B, one twenty eight G B, eight G B, one twenty eight G B और twelve G B, two fifty six G B तक आपको हाइगर वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। तो जो प्रोसेसर है वो काफ़ी अमेजिंग होने वाला है और यहाँ पर आपको प्रोसेसर में परफॉर्मेंस और स्पीड भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। तो फ़ोन में आपको गेमिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा देखने को मिलने वाला है। आप इस फ़ोन में हाई ग्राफिक्स के गेम आराम से खेल सकते हैं और मल्टीपल टास्किंग भी कर सकते हैं। चलिए देखते हैं हम इस फ़ोन के डिस्प्ले को। तो इस बार फ़ोन के जो डिस्प्ले है उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको अपग्रेड देखने को मिलेगा। और अगर हम बात करें इस फ़ोन के डिस्प्ले की तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है 6.55 इंच का सुपर एमोलेड पैनल डिस्प्ले, साथ में आपको फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन भी देखने को मिल जाता है। और अच्छी बात यह है कि इस बार आपको इस फ़ोन में कर्व डिस्प्ले देखने को मिलता है, जिससे आपको इस फ़ोन की लुकिंग काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। और डिस्प्ले में आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलता है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी आपको देखने को मिल जाता है। फ्रंट में single punch hole top left corner में देखने को मिल जाता है। तो डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी अमेजिंग होने वाली है और यहाँ पर आपको टच का रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। डिस्प्ले में काफ़ी अच्छी स्मूथनेस देखने को मिलने वाली है। चलिए हम देखते हैं इस फ़ोन के कैमरे को। तो यहाँ पर आपको बैक में ट्रिपल कैमरों का सेटअप देखने को मिलने वाला है और इस बार आपको मेन कैमरा जो देखने को मिलेगा वो 50 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा। अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको मेन कैमरे में सोनी का सेंसर देखने को मिलने वाला है I M X seven sixty six. और अगर हम अल्ट्रा वाइड कैमरे को देखें तो वो 16 मेगापिक्सल का आपको देखने को मिल जाएगा, साथ में 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो कैमरा देखने को मिल जाएगा। फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का ए आई सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। तो कैमरे में भी इस बार काफ़ी बदलाव किया गया है और यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलता है। सो यहाँ पर आपको जो इमेज ऑप्टिमाइजेशन है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। अगर बैटरी की बात करें तो इस फ़ोन में आपको 4500 एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है, साथ में 65 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है। चार्जिंग आपको काफ़ी फास्ट देखने को मिल जाती है, जिससे आप इस मोबाइल की बैटरी को जल्दी से जल्दी चार्ज कर सकते हैं।
अगर हम इस फ़ोन के अदर्स फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको ड्यूल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाता है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, फेस अनलॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और 3.5 पॉइंट mm जैक जो है वो अभी कंफर्म नहीं है कि आपको देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो अगर हम ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फ़ोन में आपको एक अच्छा प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, मतलब वो इस फ़ोन का मेन हाईलाइट है स्नैपड्रैगन 870G। साथ में आपको इस फ़ोन में जो डिस्प्ले भी वो काफ़ी अपग्रेडेड देखने को मिल जाती है, कर्व डिस्प्ले, और कैमरे में भी कुछ आपको थोड़ा बहुत अपग्रेड देखने को मिल जाता है। तो चलिए हम देखते हैं इस फ़ोन की लॉन्चिंग की। तो अभी ये फ़ोन चाइना में भी लॉन्च नहीं हुआ है और इसके एक्सपेक्टेड लॉन्चिंग जो है चाइना में वो जुलाई तक देखने को आपको शायद चाइना में मिल जाए। उसके बाद ये फ़ोन आपको इंडिया में अगस्त या सितंबर तक देखने को मिल जाएगा। और अगर हम इस फ़ोन की बात करें प्राइसिंग की कि ये फ़ोन इंडिया में कितने प्राइस तक में लॉन्च हो सकता है, तो काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ ये फ़ोन आपको देखने को मिल रहा है, मतलब एक फ्लैगशिप लेवल के फीचर्स आपको देखने को मिल रहे हैं इस फ़ोन में। तो इसकी जो एक्सपेक्टेड प्राइसिंग है वो ये की जा सकती है कि थर्टी थाउजेंड से थर्टी फाइव थाउजेंड तक की रेंज में ये फ़ोन आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा। तो गाइज़ ये थी कुछ एक्सपेक्टेड स्पेसिफिकेशन इस फ़ोन के बारे में। नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो और वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए विद बेल आइकन। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।